Hello friends, welcome back to my channel. So today in this video we will learn about the rearing of silkworm. So friends, हमने प्रीवियस वीडियोस में ऑलरेडी sericulture silkworm के बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया है। लाइक like, हमने हिस्ट्री पढ़ ली है, sericulture इंडस्ट्री के बारे में पढ़ा and life history of Bombyx mori जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्टली बहुत सारे एग्जाम्स में आता है, तो ये सब हमने पढ़ लिया है। सो, ये आपने जो रियरिंग वर्ड है, रियरिंग ऑफ silk worm, ये आपने life history of Bombyx mori वाले टॉपिक में पढ़ रखा है ऑलरेडी। बट फ्रेंड्स, उस वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने लाइफ साइकिल देखी थी silk worm की, जिसमें हमने step by step silk worm की लाइफ में कैसे वो एक स्टेज से दूसरे स्टेज पर जाता है, कैसे उसकी लाइफ साइकिल पूरी हमने उसको बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा था। बट इस वीडियो में हमें उस प्रोसेस के थ्रू, इसमें हम silk एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस पढ़ रहे हैं। इट मीन्स हमें वही पूरी स्टेप बाय स्टेप वही स्टेजेस पढ़ने, like silk moth, then fertilization हुआ, एग्स प्रोडक्शन हुआ, एग्स के बाद silk worm कैटरपिलर बना, then cocoon pupation, cocoon formation हुआ एंड then silk extraction हुआ। तो हमें silk एक्सट्रैक्शन की पूरी क्या करनी है, प्रोसेस पढ़नी है। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो, ये टॉपिक आपको थोड़ा सा लेंदी लगेगा, इट मीन्स नोट्स ज़्यादा है इसके और टॉपिक थोड़ा बड़ा है, बट ये बहुत ही ईजी है क्योंकि आपको प्रोसेस पता है किसके बाद silk moth की लाइफ में क्या होता है। हमें बस थोड़ा सा उसमें एडिशन ये है कि ये हम इंडस्ट्रियल वे से पढ़ रहे हैं क्योंकि हम कोकून एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। इट मीन्स ह्यूमंस के थ्रू ये प्रोसेस हो रही है। उसकी लाइफ जो साइकिल है silk worm, वो तो जैसे होती है वैसे चलती रहेगी लाइफ साइकिल, बट हमें silk एक्सट्रैक्शन के लिए हमें जो लोग, इंसान जो ह्यूमंस होते हैं वही तो इंडस्ट्रीज में वर्क करते हैं, वही तो रियरिंग में हेल्प करते हैं। हम ह्यूमंस क्या करते हैं इंडस्ट्रीज में, हमें वो इस वीडियो में पढ़ना है। Okay, so let's begin. The word rearing does not mean only the feeding of caterpillars, but a continuous care from egg laying through aestivation, hibernation, incubation, earlier, early stage larval care, stay, late stage larval, uh, larval care to the production of cocoon. So rearing word, rearing word से ही क्या आता है, feeding. So जो rearing word है उसका मतलब केवल केवल ओनली फीडिंग नहीं है कि कैटरपिलर्स को फीड करना ही इसमें नहीं आता है, इसमें कंटिन्यूस केयर है पूरी लाइफ साइकिल में, जहां से एग लेड होते हैं। इट मीन्स जब एक silk moth, female silk moth जब एग्स ले करता है, उसके बाद से aestivation, aestivation means friends dormancy, dormancy dormant stage आती है, पीरियड होता है जिसमें जो फर्दर जो डेवलपमेंट होता है वो रुक जाता है। लाइफ में, लाइफ साइकिल में किसी भी ऑर्गेनिज्म के डॉर्मेंट स्टेज ऑब्वियसली आपने सुन रखा होगा। देन हाइबरनेशन जो होती है प्रोसेस, कोल्ड ब्लडेड हो जाते हैं और इंसेक्ट्स और रेप्टाइल्स में होता है, एम्फीबियंस में होता है। देन इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन मीन्स जो एग्स जो होते हैं उनको हीट, एक वार्म टेम्परेचर चाहिए होता है, जिसके बाद वो हैच होते हैं। हैचिंग से पहले की process. Early stage larval care, जब लार्वा निकलता है, लार्वा कैटरपिलर की जब स्टेज आती है उसमें अर्ली स्टेज उसमें क्या केयर करनी होती है, लेट स्टेज बाद में उस टाइम पे जब वो फर्दर ग्रोन अप हो जाता है उसके बाद उसकी केयर करना, प्रोडक्शन होना कोकून का, ये सारा रियरिंग में ही आता है। ओके, सो जिसमें फर्स्ट आता है ग्रेनेज मैनेजमेंट। अब हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, ध्यान रखना, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रीज में कैसे काम होता है, कैसे वर्क होता है, हमें वो पूरा पढ़ना है। Care should be taken of the crop of silkworm. याद रखना, मैंने आपको पहले भी बताया था, क्रॉप ऑफ silk worm ही हम बोलेंगे, फार्मर्स ही वर्ड आएगा, लाइक एग्रीकल्चर में आता है। सीड प्रोडक्शन ही होगा, सीड वर्ड मीन्स यहाँ है एग्स, एग्स को ही सीड्स बोल रहे हैं। Okay, so care should be taken of the crop of fertile crop of silkworm for seed production from the very beginning of um, beginning, that is the caterpillar stage, by providing them with proper nutrition and protection from the attack of disease. So care, बहुत इनकी केयर करना होता है। जितने भी silk worm की क्रॉप्स होती है, silk worm की क्रॉप्स मीन्स जितने भी silk वर्म्स होते हैं उनके एग्स होते हैं, उनसे जो कोकून बनता है, कोकून को बोलते हैं crops of silkworm, pupations. Then seed production जो होता है, सीड प्रोडक्शन मीन्स जो एग्स होते हैं उन सब की स्टार्टिंग से, बिगिनिंग से ही इनका बहुत इनकी केयर करनी होती है, बहुत इनका ध्यान रखना होता है। कैटरपिलर स्टेज में भी उनको provide nutrition, proper nutrition provide कराना होता है, प्रोटेक्शन देनी होती है, जिससे वो नॉर्मल किसी भी, नॉर्मल मीन्स अब नेक्स्ट हम वीडियोस में फ्रेंड्स डिजीजेस पढ़ेंगे कि silk worm को कौन सी डिजीजेस होती है, तो डिजीज, अटैक ऑफ डिजीजेस से इनका प्रोटेक्ट करना, तो बहुत सारी ये सब केयर की जरूरत होती है sericulture industry में silk वर्म्स को। Okay, keeping this points of in view, initial selection is made on the basis of percentage of pupae during the normal development. तो अब हम स्टार्टिंग करते हैं कि इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रख के स्टार्टिंग, इनिशियल सिलेक्शन स्टार्टिंग कहाँ से होती है कि जितने प्यूपे से कितने, जो प्यूपे मीन्स कोकून, प्यूपे से कितने परसेंटेज में नॉर्मल डेवलपमेंट के थ्रू silk moth बाहर आए। नॉर्मल डेवलपमेंट एक फिक्स जो टाइम होता है, लिमिट होती है, जिसमें हर एक नॉर्मल डेवलपमेंट के थ्रू नॉर्मली जितने प्यूपे से जो इमरजेंस होता है it mean silk moth बाहर आते हैं। First selection is made by separating out the cocoons and next selection in the grainage. So first selection जो होती है वो क्या करते हैं, uh, किस लिए होती है, सेपरेट करते हैं डेड कोकून्स को। जो डेड कोकून्स हैं, uh, जिसमें से, uh, क्या हो रहा है, जो, uh, silk moth है वो पहले से ही डेड हो चुका है या तो काम नहीं आ रहा है, उनको सेपरेट किया जाता है। And next selection in the grainage, और ग्रेनेज मैनेजमेंट है हमारा। नेक्स्ट हमको जो करना है, हम ग्रेनेज मैनेजमेंट पढ़ रहे हो कि टू पार्ट्स में इसको डिवाइड कर रखे है इंडस्ट्रियल वर्क को। सो ग्रेनेज के लिए उसको नेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं। Okay, after final selection cocoons are subjected to the sex separation by cutting one end of the cocoon through cocoon openers. अब क्या करते हैं, आफ्टर ये सब सेलेक्ट कर लिया हमने, डेड कोकून्स को अलग रख दिया, नेक्स्ट सेलेक्ट जो दूसरे जो कोकून्स है उनको अलग रख दिया। ग्रेनेज सिस्टम में नेक्स्ट सिलेक्शन करें, इट मीन्स हम ग्रेनेज सिस्टम में हम क्या करते हैं, केयर करते हैं। हमने ऊपर पढ़ा ना, जो क्रॉप से silk worm की, it means eggs production तक की जो प्रोसेस है वो ग्रेनेज मैनेजमेंट में आएगी, ये याद रखना। ओके, silk moth से एग्स प्रोडक्शन तक की जो, अ, प्रोसेस होती है वो सारी ग्रेनेज मैनेजमेंट में आती है। तो ये फाइनल सिलेक्शन इन सबका हो जाता है जब कोकून्स का। उसके बाद क्या करते हैं, cocoons are subjected to the sex separation. उसके बाद उनका सेक्स सेपरेशन करते हैं, फीमेल कोकून्स कौन से हैं, मेल कोकून्स कौन से हैं। तो इसका पता कैसे लगेगा, जो कोकून ओपनर से कोई भी एक एंड को कट करते हैं जिससे वो उसका सेक्स पता लगाते हैं। Okay, next is For the production of commercial eggs, loose forms of cocoons are used and collective mother, uh, mother examination is done. अब क्या होता है प्रोडक्शन कॉमर्शियल एग्स का, जो कॉमर्शियल एग्स है जो हमारे कॉमर्शियली यूज होते हैं इंडस्ट्रीज में, लूज फॉर्म्स ऑफ जो कोकून्स होते हैं, इट मीन्स जिनके जो कोकून जो थ्रेड है ऊपर की वो लूज है, थोड़ी लूज फॉर्म्स है, तो उनको क्या करेंगे, उनको यूज कर लिया जाता है और collective mother examination is done. It means उन सारे जो एग्स है उन सबको किस लिए करते हैं, उनको mass emergence, it means next silk moth के लिए यूज किया जाता है। जो टाइट कोकून से उनको किस लिए करते हैं, silk एक्सट्रैक्ट कर लेंगे सीधे, और जो लूज कोकून से उनको क्या करते हैं, मदर एग्जामिनेशन। इट मीन्स सारे के सारे लाइक एक बार में इंडस्ट्रीज में जितने कोकून्स बने उन सबको ही थोड़ी ना हम, उन सबसे ही थोड़ी ना silk एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं हम, नहीं तो फिर नेक्स्ट जनरेशन कहाँ से आएगी। नेक्स्ट जनरेशन के लिए इंडस्ट्रियल जो इंडस्ट्रीज में क्या होता है, कुछ कोकून्स को, अ, यूज करा जाता है silk एक्सट्रैक्शन में और कुछ कोकून्स का क्या करते हैं, उनको mass emergence means next generation के लिए सेपरेट कर लिया जाता है। तो जो लूज कोकून्स होते हैं उनको क्या करते हैं, अलग रख लेते हैं और कलेक्टिव मदर एग्जामिनेशन भी डन होता है कि इससे जो मदर आएगी उसका एग्जामिनेशन पूरा उसको करता है। Then they are kept for mass emergence, और फिर उनको मास इमरजेंस के लिए रेडी किया जाता है। मास इमरजेंस मीन्स नेक्स्ट जो इमरजेंस इमर्ज जो उन एग्स में से, उन कोकून्स में से सॉरी नॉट एग्स, उन कोकून्स में से जो मॉथ इमर्ज होंगे, बाहर आएँगे, उसके लिए उनको रख लिया जाता है। ओके, नाउ फर्स्ट है emergence of moth and fertilization. So when kept for emergence at room temperature, mass emergence of adults take place. तो जब इन इमर्जेंस के लिए इन कोकून्स को, इन सबको रूम टेम्परेचर रखा जाता है, पर रखते हैं रूम टेम्परेचर पे, तो मास इमर्जेंस जो होता है एडल्ट्स का, ये होता है नॉर्मली, इट मीन्स एडल्ट्स ही तो बाहर आएँगे मास इमर्जेंस में। Now As per their nature, just after emergence, the males and females have to be separated into separate cages without their mating. अब क्या होता है, जैसे ही नेचर नेचुरली जो इमर्जेंस जैसे ही हुआ, जैसे ही मॉथ बाहर आए, तो क्या करते हैं मेल्स और फीमेल्स जो, अ, जो मॉथ होते हैं उन दोनों को तुरंत ही सेपरेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स कैसे पता लगेगा मैम इतने सारे हैं? तो हाँ, ये बहुत इजी होता है, याद रखना। जो मेल जो, अ, मॉथ होते हैं वो कैसे होते हैं, छोटे होते हैं और इजीली उड़ते रहते हैं पूरे टाइम। और फीमेल जो, अ, जो मॉथ होते हैं, silk moth होते हैं, वो बैठे हुए होते हैं, वो कभी उड़ते नहीं है, इतना याद रखना। वो थोड़े भारी होते हैं, वेट, अ, वेट होते हैं, it means at, uh, with the comparison of male, तो वो उड़ते नहीं है। तो जो उड़ रहे हैं वो मेल्स होंगे, जो, अ, बैठे हैं वो फीमेल्स होंगे। और दूसरा भी एग्जामिनेशन किया जाता है नॉर्मली, इसी बेस पर नहीं करेंगे बट फिर भी ठीक है। सो इन दोनों को, मेल्स और फीमेल्स को तुरंत ही सेपरेट केजेस, अलग-अलग पिंजरों में, अलग-अलग केज में उनको, अ, सेपरेट कर लिया जाता है without mating. Mating process, copulation इन दोनों में नहीं होना चाहिए। सो क्यों नहीं होना चाहिए? तो बहुत ईजी है, आपने पहले भी पढ़ा है, सेम जो हेरिडिटरी, जो सेम जीन्स जो आ रहे हैं, अगर उनमें कॉप्यूलेशन होगा तो धीरे-धीरे जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी वो कैसी होगी, वो प्रॉपर नहीं होगी। उनके जो एग्स जो आएँगे वो होंगे नहीं, वो स्टेराइल होंगे, या फिर, अ, उतने अच्छे प्रॉपर, अ, जो होना चाहिए उनमें जो, जो जीन की जो, अ, जो प्रोडक्टिविटी, जो जीन की एबिलिटी होती है वो नहीं होगी। इसलिए क्या करते हैं, दोनों केजेस को उनको अलग-अलग सेपरेट कर लेते हैं। Then if not separated at once in cages, male start copulating with the females but not eggs, but the eggs obtained from this female mated for the from the male of the same stock is useless for the seed. तो जो अगर सेम स्टॉक में से, ये एक स्टॉक है, एक साथ जितने भी आए silk moth इमर्ज हुए वो सारे एक स्टॉक में माने जाते हैं। ओके, सो एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं इट मीन्स। तो ये सेम स्टॉक से जो अगर मेल और फीमेल्स अगर कॉपुलेशन कर देंगे वो तुरंत ही स्टार्ट हो जाते हैं मेल्स। ओके, तो अगर ये, अ, मैटिंग साथ में कर लेंगे तो ये सारे वेस्ट हो गए समझ लो, क्योंकि इनसे जो सीड्स निकलेंगे वो यूजलेस होते हैं। ओके, क्योंकि सेल्फ ब्रीडिंग हो रही है ये, तो समझ में आया? Okay, get it. Now next is, now one female of one lot is, lot means, uh, stock, one lot पहले से दूसरी फैमिली से भी तो होते हैं, दूसरी जीन्स जो फैमिली सेम फैमिली नहीं है, is kept with the male of the other lot and at once they form, uh, pair and copulate for about 3 hours. अब क्या करते हैं, इन फीमेल्स को, वन फीमेल को वन लॉट में रखते हैं, अ, अलग-अलग पेयर्स बना लेते हैं ये मेल फीमेल्स के।
दूसरे मतलब एक लॉट का एक फीमेल और दूसरे लॉट से मेल, ऐसे करके पेयर्स बनाते हैं और थ्री आवर्स में वो क्या करते हैं, उनमें पेयर बन करके उनमें कॉपुलेशन की प्रोसेस चलती है। After completion of mating male should be separated and may be used for the fertilization of other females, but one male cannot fertilize more than two females. अब क्या होता है, मैटिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गई, कॉपुलेशन हो गया, तो मेल्स को क्या करेंगे, फीमेल से सेपरेट कर लेंगे और उनको फर्टिलाइजेशन दूसरे फीमेल्स के साथ उनको पेयरिंग कर लेंगे, जिससे नेक्स्ट एक और फर्टिलाइजेशन होगा। बट इससे भी क्या होता है, एक मेल्स कम से कम टू फीमेल्स को, एटलीस्ट टू फीमेल्स को ही फर्टिलाइज कर सकता है, उससे ज़्यादा फिर फर्टिलाइजेशन कॉपुलेशन प्रोसेस नहीं है, पॉसिबल नहीं है। Okay, now fertilized males are subjected to egg laying. अब जो फर्टिलाइज्ड फीमेल्स होती है उनको क्या करते हैं, एग लेइंग के लिए सब्जेक्ट कर लेते हैं। इट मीन्स एग लेइंग के लिए नेक्स्ट फर्दर प्रोसेस के लिए उनको अलग कर लेते हैं। ओके, वो उनके लिए रेडी हो जाती है। नेक्स्ट इज एग लेइंग। तो ये तो हो गया फर्टिलाइजेशन का जो प्रोसेस था। अब एग लेइंग में क्या होता है, just after fertilization female starts egg laying and in the duration of 24 hours it completes egg laying process. अब क्या होता है, जस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल्स एग लेइंग स्टार्ट कर देती है, एग लेड करना, और 24 आवर्स के ड्यूरेशन में, टाइम पीरियड में एग लेइंग प्रोसेस फिनिश हो जाता है। अब female dies after egg laying, और ये जो फीमेल मॉथ होते हैं वो जस्ट एग लेइंग के बाद डाई हो जाएगी, मर जाएगी, डेड हो जाएगी। ओके, और इन्हीं एग्स को हम क्या कहते हैं, सीड कहा जाता है sericulture इंडस्ट्री में। ओके, तो यहाँ जहां भी सीड वर्ड है इट मीन्स आप समझना ये एग्स की बात हो रही है। Okay, now these eggs are kept in sterilized trays. So friends, sterilized trays means क्या होता है, आपने ऑब्वियसली uh, uh, कहीं भी देखा होगा, कहीं ना कहीं टीवी हो या कहीं भी, sterilized trays means surgical department, doctors जिस ट्रेज में जो इक्विपमेंट्स रखते हैं सर्जरी के टाइम पे, या लेबोरेटरी में जो ट्रेज यूज होती है जिसमें हम इक्विपमेंट्स रखते हैं, केमिकल्स या इक्विपमेंट कोई भी हमारी प्रैक्टिकल बेस्ड एक्सपेरिमेंट्स के लिए, तो वो जो ट्रे होती है उसको स्टेरिलाइज्ड ट्रेज बोलते हैं। ओके, जिसको इन सारे एग्स को उन स्टेरिलाइज्ड ट्रेज में रख करके क्या करते हैं, स्टोर किया जाता है फोर डिग्री सेंटीग्रेड में अंडर लेबोरेटरी कंडीशंस और sometimes kept in at hill stations in diapause conditions. So friends याद रखना, टू टाइप्स ऑफ कंडीशंस होती है, एक तो diapause conditions and non diapause conditions. It means ये एग्स में होती है। अब कुछ एग्स ऐसे होते हैं जो डायपोज कंडीशन से सफर करते हैं और कुछ होते हैं वो नॉन डायपोज कंडीशन से सफर करते हैं। So diapause conditions means it is one another name of another name of aestivation, dormant stage. Diapause conditions means in eggs की फर्दर जो डेवलपमेंट होता है वो रुक जाता है, डॉर्मेंसी आ जाती है इन एग्स में, उसे डायपोज कंडीशंस बोलते हैं। सो डायपोज कंडीशन में कोई फर्दर डेवलपमेंट ही नहीं होगा, तो ऐसे टाइम पे इन एग्स को क्या किया जाता है, स्टेरिलाइज्ड ट्रेज में रख करके हिल स्टेशन पे रख देते हैं, ठंडक पे, फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे, ओके, लेबोरेटरी कंडीशंस में। Now this Commercial seeds are supply to the rears rearers. अब ये सारे सीड्स रेडी हो गए, एग्स रेडी हो गए, अब इनको रियरर्स को सप्लाई किया जाता है। सो रियरर्स मीन्स, अ, जो नेक्स्ट जो रियरिंग करेंगे, अ, फीडिंग प्रोसेस के लिए नेक्स्ट जो रियरर्स होंगे उनको सप्लाई किया जाता है। इट मीन्स जो, अ, जितने भी सिल्क वर्म्स, अब नेक्स्ट स्टेज किसका है, कैटरपिलर लार्वल स्टेज आ रही है, तो उनके लिए इनको रेडी हो गए ये सारे सीड्स, ओके, ये सारे एग्स। नाउ नेक्स्ट जो प्रोसेस है that is hatching. Now this is an important phase of sericulture industry. Those sericulturists who would be able to supply sufficient amount of fresh mulberry leaves to the young hatch larvae could perform successful sericulture program, otherwise young ones will die, resulting great loss of sericulture industry. और फ्रेंड्स जो हैचिंग है, जो ये रा-, लार्वल स्टेज होता है इनकी लाइफ साइकिल में, अ, silk worm की, वो सबसे इंपॉर्टेंट फेज होता है sericulture इंडस्ट्री का या उनकी लाइफ का भी, क्योंकि इसी टाइम पर ये पेट भर के जी भर के खाना खाते हैं। ओके, हमने, अ, life history of Bombyx mori वाली वीडियो में इसको समझा था। नाउ जितने भी सेरिकल्चरिस्ट हैं जो बहुत अच्छे से ध्यान रख सकते हैं, it means sufficient amount of fresh mulberry leaves, fresh mulberry leaves का उनके पास सफिशिएंट स्टॉक होता है, जो यंग हैच, जो अभी, अ, जो न्यूली हैच्ड लार्वे होंगे उनको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ अगर मलबेरी लीव्स, फ्रेश लीव्स नहीं मिलेंगी उनको फीडिंग के लिए, तो वो क्या होंगे, वीक होते जाएँगे और वो die, they, they would be dead, वो मर जाएँगे, जो बहुत बड़ा ग्रेट लॉस होता है sericulture इंडस्ट्री का। तो ऐसे ही सेरिकल्चरिस्ट सक्सेसफुल होते हैं, प्रोग्राम सक्सेसफुल होता है sericulture इंडस्ट्री का जिसमें sufficient amount of fresh mulberry leaves हो। Okay, this is why hatching has to be controlled, accelerated और postponed by artificial treatments under refrigerated conditions. तो ये जो प्रोसेस होती है हैचिंग, इसको हम एसिलरेट भी कर सकते हैं, फास्ट भी कर सकते हैं, पोस्टपोन भी कर सकते हैं, थोड़ा डिले भी कर सकते हैं टाइम अगर हमें अभी ही, अ, सारे एग्स नहीं चाहिए हों। आर्टिफिशियल ट्रीटमेंट से, रेफ्रिजरेटेड कंडीशन से, ओके, उन्हें हम क्या कर सकते हैं, इस प्रोसेस को हम कंट्रोल कर सकते हैं। Now for proper hatching of seeds, advanced techniques have been developed in which in which eggs are controlled and kept with mulberry leaves, working as stimulant for hatching in shady places on white sheet of paper in insect-proof trays. For this purpose, the legs of stool, uh, must be kept in water so that insects may not crawl and damage the hatching eggs. अब फ्रेंड्स, ये जितने नोट्स बड़े-बड़े आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं ना, ये उतने ही इजी है। अब इसमें क्या है कि प्रॉपर हैचिंग हो सीड्स की, एग्स की, उसके लिए क्या करते हैं, एडवांस टेक्निक्स का यूज किया जाता है, जिनमें क्या करेंगे कि जो एग्स हैं उन एग्स को कलेक्ट करके किसमें रखा जाता है? ट्रेज में मलबेरी लीव्स पहले तो बिछाई जाती है और उन मलबेरी लीव्स के ऊपर उन एग्स को रखा जाता है। एंड then hatching के लिए वो क्या करते हैं? शेडी प्लेस, कहीं भी जहाँ छाया हो, ओके, शेडो हो, शेड हो, तो शेडी प्लेसेस में उन ट्रेस को रख लेते हैं। किसी भी स्टूल पे वो ट्रे रखिए, उस ट्रे के ऊपर एग्स रख दिए और उसको वहाँ रख लेते हैं। एंड उस शेडी प्लेसेस पे कहाँ रखते हैं? White sheet of paper, white sheet of paper के ऊपर रखते हैं। सॉरी, किसके ऊपर? वाइट शीट ऑफ पेपर के ऊपर रखते हैं। वो ट्रेज में नहीं रखते, ट्रेज में भी रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बट ट्रेज की जगह वाइट शीट ऑफ पेपर में रखते हैं। कोई भी वाइट पेपर होगा उस शीट पर मलबेरी लीव्स को बिछाएंगे, पहले स्प्रेड करेंगे और उसके ऊपर ये सारे एग्स जो होते हैं उनको रखे जाते हैं। और इनको स्टूल पे रखा जाता है, जो ये वाइट शीट है पेपर, और उस स्टूल को क्या करेंगे? वाटर में रखते हैं। आपने मम्मा को कभी किचन में देखा होगा कि कभी दूध की जो होती है यूटेंसिल, जो हमारा बीकर होता है, उसको रखने के लिए कभी-कभी चींटियां नहीं चढ़ जाए, है ना, एंट्स नहीं आ जाए, उसके लिए मम्मा क्या करती है, थाली में पानी भर के उसके अंदर जो तपेली होती है, हम कहते हैं, जो मिल्क होता है, उसको वहाँ रखती है, जिसकी वजह से क्या होता है, कभी भी चींटियाँ उसके अंदर नहीं आ पाएंगी। तो सेम उसी के अकॉर्डिंग इनको भी उस टेबल को वाटर में रखा जाता है, जिसकी वजह से कोई भी इंसेक्ट क्रॉल करते हुए और नीचे से लाइक चींटियाँ रेंगते हुए ऊपर क्रॉलिंग करके आ नहीं जाए और एग्स को हैच होने में उसको डैमेज नहीं कर दे, उसके लिए ये किया जाता है। Now the group of caterpillars hatched at various stages should be kept separately. अब जो ग्रुप ऑफ कैटरपिलर्स, अब ऐसा तो नहीं है जितने एग्स हैं वो सारे एक साथ ही हैच हो जाएंगे। अब कोई पहले हो गया, कोई अभी हुआ, कोई सिक्स आवर्स बाद हो रहा है, कोई कल भी हो रहा है। तो हैच्ड जैसे जैसे कैटरपिलर, जैसे जैसे एग्स हैच होते जा रहे हैं, उन कैटरपिलर्स के ग्रुप्स को क्या करते हैं, सेपरेट करते जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, experimental data of egg laying and hatching. अब एक्सपेरिमेंटल डाटा क्या है, जो एग ले होते हैं, जो एग लेड हो रहे हैं या हैच्ड हो रहे हैं, उनका डाटा हमको देखना है। If after 120 minutes of oviposition eggs, अब ओविपोजिशन क्या होता है? सो ओविपोजिशन कुछ नहीं, जो न्यूली लेड एग्स होते हैं उन्हें ओविपोजिशन एग्स बोलते हैं। Are kept at 10 degree centigrade for 24 hours, then transferred to the oven at 16 degree for 4 days and further soaked in HCl for 5 minutes and diapause condition is broken easily. अब कुछ एग्स ऐसे हैं जो डायपोज कंडीशन से सफर कर रहे हैं, हमने देखा था उन्हें हिल स्टेशन में रखा जाता है। अब हमें क्या करना है, उसकी डायपोज कंडीशन तोड़नी है, ब्रेक करनी है। It means उन्हें वापस से नॉन डायपोज कंडीशन में लाना है, उनकी डॉर्मेंसी ब्रेक करनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उन एग्स को जो न्यूली लेड एग्स हैं उनको 120 मिनट्स बाद 120 मीन्स वन टू आवर्स. Two hours के बाद उन एग्स को क्या करो, 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे 24 आवर्स एक दिन के लिए उन्हें रखा जाता है ओवन में। और उसके बाद क्या करते हैं, 16 डिग्री सेंटीग्रेड में चार दिन के लिए उन्हें फर्दर रखा जाता है। किसमें, ओवन में रखा जाता है उन्हें। पहले 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे एक दिन के लिए रखा जाता है और उसके बाद 16 डिग्री सेंटीग्रेड पे चार दिन के लिए रखा जाता है। और फिर उसको एचसीएल में सोक करते हैं उन एग्स को, कितने, फाइव मिनट्स के लिए, और जिसकी वजह से जो डायापोज कंडीशन होती है वो क्या होती है, इजीली ब्रेक हो जाती है। सो ये एक्सपेरिमेंटल है, लेबोरेटरीज में किया जाता है। Then next है, if the female moth is kept at 5 degree centigrade for 24 hours just after mating. अब फीमेल मोथ को अभी अभी जो कॉपुलेशन हुआ या मैटिंग प्रोसेस के जस्ट बाद उस फीमेल मोथ को अगर हम 5 डिग्री सेंटीग्रेड पे 24 आवर्स के लिए रख देते हैं and for egg laying at normal room temperature, अगर उसको 24 आवर्स के लिए 5 डिग्री सेंटीग्रेड में रख दिया या फिर एग लेइंग के लिए नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रखा है, तो उससे क्या होगा, जो एग लेइंग प्रोसेस होती है वो फर्दर 24 आवर्स के लिए होती है, आपको पता है ना, अभी हमने पढ़ा। तो क्या होगा, जितने भी एग्स होंगे वो, वो टू टू थ्री आवर्स में ही सारे लेड हो जाएँगे। सेवेंटी परसेंट एग्स तो फर्स्ट आवर में ही लेड हो जाएँगे and after incubation, okay sorry incubation process, it means egg laying के बाद जो एग लेइंग प्रोसेस होगी नॉर्मल टेम्परेचर में ही उसको रखने के बाद क्या होगा, सेवेंटी परसेंट जो एग्स जो लेड होंगे वो क्या होंगे, first in the first hour after incubation and twenty percent eggs are laid in second hour. तो ये सेवेंटी परसेंट एग्स जो हैं वो क्या करेंगे, इंक्यूबेशन के बाद seventy percent eggs first hour में ही हैचिंग के लिए स्टार्ट हो जाएँगे एंड ट्वेंटी परसेंट एग्स जो बचे वो सेकेंड आवर में उनकी फर्दर प्रोसेस के लिए स्टार्ट हो जाएँगे, ओके, रेडी हो जाएँगे। Now this data is very much useful for grainage technicians from the point of view of uniform hatching of eggs. So friends, ये जो डेटा है वो ग्रेनेज टेक्नीशियंस, अभी तक हमने ग्रेनेज मैनेजमेंट पढ़ लिया, तो ग्रेनेज मैनेजमेंट के वहाँ के जो टेक्नीशियंस के लिए बहुत ही यूजफुल होता है। ओके, हैचिंग ऑफ एग्स में ये बहुत ही हेल्पफुल रहता है। सो, अब फर्दर प्रोसेस के लिए हम रेडी हो गए, ये एग्स रेडी हो गए। सो, पहला तो हमने पढ़ा ग्रेनेज मैनेजमेंट यहाँ फिनिश होता है और यहाँ सेकंड आता है supply of seeds to rearers and commercial rearing. अब एग्स आ गए, एग्स हैचिंग के लिए रेडी हो गए, तो अब क्या होगा, ग्रेनेज सिस्टम के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आती है वो क्या होती है, इन सीड्स को या इन एग्स जो हैं या कैटरपिलर्स हैं उनको फार्मर्स को दे देना। इट मीन्स रियरिंग प्रोसेस के लिए अब ये रेडी हो रहे हैं। अब इनको फीडिंग की जाएगी, फीड किया जाएगा।
Now after grainage management the next step is the supply of seed और कैटरपिलर टू द फार्मर्स. अब ग्रेनेज मैनेजमेंट के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होती है, इन सारे एग्स को या, अ, कैटरपिलर्स को, दोनों को ही फार्मर्स को सप्लाई किया जाता है जो रियरिंग में हेल्प करेंगे, इट मीन्स, अ, रियरिंग कराएँगे। सो फ्रेंड्स याद रखना, सीड्स भी होते हैं, इट मीन्स एग्स भी होते हैं और कैटरपिलर्स भी होते हैं। न्यूली कोई फार्मर बना है, इट मीन्स न्यूली कोई, अ, ह्यूमन, कोई भी, अ, इंसान जो ऐड हुआ है sericulture इंडस्ट्री में, तो उसको कैटरपिलर से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि सीड्स को रखना, एग्स को रखना और ज़्यादा मेहनत का काम है, और ज़्यादा केयर और ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है उसमें। ओके, सो, अ, अगर नया कोई, अ, है ऐड हुआ है उस इंडस्ट्री में, so he should start with the, uh, rearing to, uh, rearing of caterpillars. Okay, now the principle of rearing should be the production of healthy caterpillars with uniform development. So principle, main principle क्या है रियरिंग का, कि प्रोडक्शन ऑफ हेल्दी कैटरपिलर्स। अगर एग्स हैं तो एग्स से हेल्दी कैटरपिलर्स का प्रोडक्शन हो या यूनिफॉर्म डेवलपमेंट हो उन सारे कैटरपिलर्स में, प्रॉपर न्यूट्रिशन के साथ वो रियरिंग करें। The mulberry leaves supply to the first and second instar larvae. So ये क्या है, उनकी, अ, स्टेज होती है, first instar larvae, second, third, fourth and fifth. Fifth instar larvae means वो फुल ग्रोन अप हो चुका है। सो मलबेरी लीव्स क्या किया जाती है, first and second instar larvae को जब मलबेरी लीव्स सप्लाई की जाती है, should be young and well chopped because they are very tender in nature. So जो एकदम न्यूली बॉर्न कह सकते हैं, जो न्यूली बॉर्न नहीं होते, न्यूली लेड, न्यूली हैच्ड जो लार्वे होते हैं, उनको कैसे लीव्स सप्लाई की जाती है, उनको मलबेरी लीव्स को चॉप कर देते हैं छोटे-छोटे पीसेस करके, और एकदम सॉफ्ट जो लीव्स होती है वो उनको सप्लाई की जाती है, क्योंकि ये जो लार्वे होते हैं वो बहुत ही टेंडर, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं नेचर में। इजीली वो खा कब पाएँगे, इजीली कब फीडिंग कर पाएँगे, जब, अ, जो, अ, वेल चॉप्ड लीव्स उनको, अ, प्रोवाइड की जाएँगी। Okay, the third instar larvae may feed on chopped hard leaves. अब थर्ड इंस्टर लार्वे थोड़ा सा, अ, ग्रोन हुआ, ग्रोन अप हुआ, सो उनको चॉप्ड हार्ड लीव्स भी होंगी तो चल जाएँगी, हार्ड लीव्स थोड़ी भी वो खा सकते हैं। But fourth and fifth instar larvae can feed easily on leaves also. But fourth और फिफ्थ इंस्टर लार्वे होते हैं वो इजीली उनको चॉप्ड, चॉप्ड लीव्स की जरूरत नहीं होती, वो इजीली, uh, डायरेक्ट लीव्स को ही फीड कर सकते हैं उन पे। Okay, now the rearer should be careful to stop the loss of moisture from the leaf after harvesting. For this purpose, 60 to 70% humidity of the room is needed, otherwise it affects the health of silkworm. So अब ये भी चीज़ होती है कि जब लीव्स तो ले आए, अ, फीडिंग के लिए, बट उन लीव्स को जस्ट हार्वेस्टिंग के बाद उन लीव्स में पहले तो मॉइस्चर था, बट धीरे धीरे वो मॉइस्चर कम होता जाता है। इसलिए क्या करते हैं, इनको इन लीव्स को पता है वेट क्लॉथ में रख दिया जाता है, जिससे वो वेट क्लॉथ है तो वो लीव्स भी मॉइस्चराइज्ड रहेंगी। तो क्या करते हैं, रियरर्स को ये बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि लॉस ऑफ मॉइस्चर को बहुत ध्यान रखना पड़ता है, उसको स्टॉप रखना चाहिए, नहीं तो एकदम ड्राई हो गई तो ये किसकी हेल्थ को अफेक्ट करती है, किनके, सिल्कवर्म्स की हेल्थ के लिए। इसके लिए क्या करते हैं कि ह्यूमिडिटी, आप हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था जब sericulture इंडस्ट्री के बारे में पढ़ा था तो हमने देखा था हाइग्रोमीटर यूज होता है। हाइग्रोमीटर क्या करता है, मेजर करता है ह्यूमिडिटी का परसेंटेज। सो इसके लिए 60 टू 70% ह्यूमिडिटी रखते हैं रूम में। Okay, An improved technique of rearing of silkworm has resulted in the production of cocoons of good quality. अब जितनी ही improved technique and advanced technique use करेंगे हम rearing of silkworms में, उससे हमें रिजल्ट उतना ही अच्छा मिलेगा, उतने ही अच्छे प्रोडक्शन होंगे कोकून्स के और वो भी गुड क्वालिटी ऑफ कोकून्स का प्रोडक्शन होगा। Okay, next is spinning of cocoons. अब क्या हुआ कि कैटरपिलर्स जो थे उन्होंने फीडिंग अब स्टॉप कर दिया, वो उन्होंने अच्छे से फीडिंग हो गई, वॉरेशियस फीडर्स कहा जाता है। इट मीन्स उनकी एपेटाइट इतनी ज़्यादा होती है कि पूरी लाइफ हिस्ट्री, उनकी पूरी लाइफ साइकिल में वो इसी टाइम पे खाते हैं, इसी टाइम पे फीडिंग कहते हैं। आप समझ लो, आपको पूरी कह दें कि आपको लाइफ में एक ही बार खाना मिलेगा, आपको यूँ भी कह दें कि पूरे दिन में एक ही बार खाना मिलेगा, तो आप कैसे खाओगे, आप सोच लो। ओके, वॉरेशियस फीडर आप भी कहलाओगे फिर। Now spinning of cocoons, this is the period when the full grown caterpillar stops feeding, undergoes pupation and starts to secrete a pasty uh, substance from the silk gland. अब क्या होता है, ये पीरियड वो कहलाता है जिसमें फुल ग्रोन कैटरपिलर जो कहते हैं फिफ्थ इंस्टर लार्वा जो है वो फीडिंग स्टॉप कर देगा और pupation, next pupa formation, pupation की प्रोसेस uh, में अंडरगो करता है। इट मीन्स वो प्रोसेस पे वो फर्दर स्टार्ट करता है उसकी वो process. Okay, pupation now starts to secrete, और फिर क्या करता है, सिक्रीशन स्टार्ट होता है silk ग्लैंड से, pasty substance, paste like substance होता है। तो ये silk ग्लैंड्स क्या होती है फ्रेंड्स, ये सलाइवरी ग्लैंड्स ही होती है। जो silk है वो क्या है, सलाइवा है ऑफ सिल्क वर्म्स। एडवांस्ड, थोड़ी एडवांस्ड सलाइवरी ग्लैंड्स होती है जिन्हें हम silk ग्लैंड बोलते हैं। On the condition worm should be picked up and transfer to the spinning trays and kept in a position of slope to the sun for a short period of time. अब इसके लिए क्या किया जाता है इंडस्ट्रीज में कि जो वर्म्स होते हैं उन सबको स्पिनिंग ट्रेस, इट मीन्स जहाँ वो स्पिनिंग चालू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, उन स्पिनिंग ट्रेस में रखा जाता है और फिर उसे हाफ थोड़ी स्लैंटिंग, हाफ स्लोप्ड थोड़ी पोजीशन पे रखते हैं सन में। इट मीन्स स्लैंटिंग सनलाइट आए उस uh, उन पे, किस पे, ट्रे पे, स्पिनिंग ट्रेस पे, उन वर्म्स के ऊपर। Okay, now short period of थोड़े टाइम के लिए उन्हें सनलाइट में रखा जाता है। Now within 3 days spinning is over and the cocoon is performed and this is the last phase of the rearing of silkworm. So यही तो लास्ट फेज है, यहाँ उनकी रियरिंग फीडिंग सब स्टॉप हो गई और अब 3 डेज के अंदर ही जो स्पिनिंग होती है वो ओवर हो जाती है। इट मीन्स फुल कोकून का फॉर्मेशन हो गया है। ओके, आपको मैंने पहले भी बताया था कोकून एंड प्यूपा सेम है, उस पर आप कंफ्यूज मत होना। जो कैटरपिलर के जो सबसे अंदर की जो जो सबसे ऊपर उनके बॉडी के जस्ट आउटर जो कवरिंग होती है बस वही प्यूपा होता है। और उसके बाद जो और आगे बहुत सारी थ्रेडिंग जो वो और जो जो उनका सिक्रेशन होता है और वो कवरिंग होती जाती है, बढ़ती जाती है, तो उसे हम कोकून कहते हैं। Okay, now quality of cocoon, it is dependent on the raw raw silk yield, filament length, reliability and splitting. अब ये क्वालिटी जो होती है कोकून कोकून की वो किस पर डिपेंड करती है? Raw silk yield. Silk yield means जो सलाइवरी ग्लैंड किसका है, वर्म्स का, तो वो जितने अच्छे से फीडिंग करेंगे, जितनी अच्छी उनकी यील्ड होगी, जितने अच्छे आ, उनकी आ, जो आ, क्या बोलते हैं उनकी हेल्थ होगी, उतने ही अच्छे से ये कोकून की क्वालिटी होगी। Then filament length, filament length कैसी है, रिलायबिलिटी किस तरह से वो रील हुए, कितना ज़्यादा रीलिंग हुई है, स्प्लिटिंग कितने ज़्यादा धागे स्प्लिट होते हैं, इट मीन्स एकदम जुड़े हुए हैं, या किस टाइप से कोकून की शेप देकर हम उस अकॉर्डिंग से क्वालिटी होती है कोकून की। Now marketing of cocoon, marketing क्या है कोकून की, तो the price of cocoon is fixed during every season of the rearing. This price is watched by the government and cocoons are purchased by the rearers. तो ये जो प्राइस होती है कोकून्स की वो हर सीजन के लिए गवर्नमेंट के थ्रू ही फिक्स्ड प्राइस है। गवर्नमेंट ने ही डिसाइड कर रखी है कि कोकून की हर सीजन में, ईच एंड एवरी सीजन में क्या प्राइस होनी चाहिए। Okay, now next is post cocoon processing. अब कोकून फॉर्मेशन हो गया, अब कोकून के बाद, कोकून फॉर्मेशन के बाद, प्रोडक्शन के बाद क्या होती है प्रोसेस, उसको हम पोस्ट कोकून प्रोसेसिंग में रखते हैं। The method of obtaining silk thread from the cocoon is known as post cocking, post cocoon processing. This include stifling and reeling. अब वो प्रोसेस जिसमें अब silk फॉर्मेशन तो हो गया है, silk हमारे सामने है, बट उस कोकून में से हमको silk को एक्सट्रैक्ट भी तो करना है, उसके धागे भी तो एक्सट्रैक्ट करने हैं, तो उन थ्रेड्स को निकालना, silk थ्रेड्स को ऑब्टेन करना, जिस मेथड से हम ऑब्टेन करते हैं silk थ्रेड्स उस कोकून से, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, पोस्ट कोकून प्रोसेसिंग कहते हैं, जिसमें दो प्रोसेस आती है, एक तो स्टिफलिंग एंड रीलिंग। अब फर्स्ट इज स्टिफलिंग. अब स्टिफलिंग क्या होता है? The process of killing the cocoons is termed as stifling. Cocoons को किल करना, तो फ्रेंड्स आप समझे कि silk एक्सट्रैक्शन के लिए sericulture इंडस्ट्रीज में जितनी लाइव्स, जितने कोकून्स होते हैं उनके अंदर क्या है, अलाइव silk वर्म्स हैं जो मॉथ बनने के लिए रेडी है, बट हम उसे किल uh, कर देते हैं, मार देते हैं, जिससे हम silk एक्सट्रैक्ट कर सके। तो जिस प्रोसेस के थ्रू हम कोकून्स को किल करते हैं, मारते हैं, उसे ही स्टिफलिंग कहते हैं। Sericulturist should be very much careful that before the emergence of silkworm, good sized cocoons of 8 to 10 days old are selected for further processing and dropped into hot water and subjected to steam or fumigation. So ये sericulturist को देखना होता है कि silk worm के इमर्ज होने से इमरजेंस हो जाएगी, it means new silk moth आ जाएगा, नेक्स्ट जनरेशन आ जाएगी, ऑफस्प्रिंग आ जाएगा। तो उसके इमरजेंस होने से पहले, इमर्ज होने से पहले ही जो गुड साइज, जो अच्छे कोकून्स होते हैं, सिलेक्शन करेंगे, डेड कोकून्स हटाएंगे, वापस वही स्टार्टिंग से हमने जहाँ से स्टार्ट करी थी वो प्रोसेस आ गई, अच्छे कोकून्स को हटा देंगे और, अ, डेड कोकून्स को हटाएंगे और जो silk एक्सट्रैक्शन के लिए बहुत अच्छे हैं तो उन गुड साइज कोकून्स को आठ दस दिन तक, जो आठ दस दिन के, अ, अ, जो टाइम के जो कोकून्स होते हैं इनको सेलेक्ट करके फर्दर प्रोसेसिंग के लिए इनको रखते हैं। अब उसमें फर्दर प्रोसेसिंग में क्या करेंगे, फ्यूमिगेशन होता है या फिर क्या करते हैं, बॉइल्ड वाटर, गरम गरम पानी में इन कोकून्स को डाल देते हैं, जिससे क्या होगा, उसके अंदर का जो ऑफस्प्रिंग है, जो, अ, लाइफ है वो डेड हो जाती है, वो मर जाती है। जो silk worm होता है, या स्टीम्स में पास आउट कराते हैं या फ्यूमिगेशन में फ्यूम्स निकलती है उनमें फ्यूम्स में रखते हैं। ओके, इट मीन्स क्या होगा, killing of cocoon is in boiling water helps the softening the adhesion of silk threads and loosening of the outer threads of separate freely. अब इससे क्या हुआ कि कोकून तो डेड हो गया, इट मीन्स कोकून में जो अंदर लाइफ थी वो डेड है, और बॉइलिंग वाटर्स में बॉईल करने से क्या होता है कि जो silk थ्रेड्स है चारों तरफ कोकून की, उनका एडिशन, उनका जो कनेक्टिविटी, वो जिस टाइप से वो जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं वो सॉफ्टन हो जाता है, सॉफ्टन हो जाता है, जिससे सॉफ्टन होने से क्या होगा, वो इजीली लूज हो जाएगा और उसके बाद उन थ्रेड्स को हम इजीली सेपरेट कर पाएंगे। Now next is reeling and spinning. So the process of removing the threads from the killed cocoon is called reeling. तो अब उन थ्रेड्स को, वो किल्ड कोकून में से थ्रेड्स को बाहर लाना, रिमूव करना को ही रीलिंग कहते हैं। Four to five ends of the threads of these cocoons are passed through eyelets. अब आईलेट्स क्या होती है, आपने कभी, अ, फैब्रिक की इंडस्ट्रीज और ऐसी देखी हो तो एक व्हील टाइप होता है, चरखा की बात नहीं हो रही है फ्रेंड्स, वो अलग होता है। ओके, बट आईलेट्स भी ऐसा ही होता है जिसमें क्या करते हैं, फोर फाइव एंड्स लेते हैं थ्रेड्स को और जोड़ करके मोटा धागा बनाते हैं। फैब्रिक तो बहुत ही पतला होता है, अब रुई देखो एक फाइबर कितना पतला होता है, आप उसको देखो और उससे धागा बनाया जाता है कॉटन से। आप कॉटन लेकर के देखना और कॉटन फैब्रिक देखना, फैब्रिक तो एक जो धागा होता है, थ्रेड होता है, वो तो मोटा होता है। तो फोर टू फाइव एंड्स को जो थ्रेड्स के, अ, जोड़ करके आईलेट से पास करा करके guides to twist into the one thread, उन सबको ट्विस्ट करके, अ, आपने सेवन्थ एट्थ या लोअर स्टैंडर्ड्स में देखा होगा, आप कॉटन आज ही आप देखना, कॉटन लेना और उस कॉटन को आपने ऑब्वियसली पहले कर रखा होगा, आई एम श्योर, बट एक बार उस कॉटन को अगर आप थोड़ा सा भी कॉटन निकाल कर उसको रोल करोगे इट इस टाइप से, तो उससे क्या होगा, जो कॉटन होगा वो कॉटन एक पतले धागे की तरह बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो सेम वैसे ही फोर टू फाइव एंड्स लेते हैं थ्रेड्स के कोकून में से और उसको ट्विस्ट करके एक थ्रेड बनाते हैं, सिंगल थ्रेड बनाने की प्रोसेस होती है, थ्रेड बनाई जाती है। वाउंड करते, वाइंड करते, वाइंड मीन्स भी वही होता है, रोल करना।
Around the large wheel from which it is transfer to spools. और फिर उन लार्ज व्हील्स जो बड़े चरखे टाइप की जो बड़ी बड़ी जो मशीन्स होती है उनमें क्या करते हैं, उसमें उसको वाउंड करके ट्विस्ट करके थ्रेड बनाते हैं और उसके बाद उनको स्पूल्स में ट्रांसफर किया जाता है। तो व्हाट इज स्पूल्स? स्पूल्स आपके घर में भी हैं। स्पूल्स क्या होती है? मम्मा को कभी स्टिचिंग करते हुए देखा कपड़ों को? जो धागे की जो गिर्री जो होती है छोटी सी, जो उन्हें ही स्पूल्स बोलते हैं। जो रील्स होती है धागे की जिससे सिलाई की जाती है उसे ही स्पूल्स कहा जाता है। तो उन स्पूल्स में ट्रांसफर कर देते हैं। Thus the silk obtained on the spool is called raw silk और रील्ड silk. तो यही जो स्पूल्स में जो ऑब्टेन होता है silk, इसको रॉ silk कहा जाता है या फिर रील्ड silk कहा जाता है क्योंकि इसमें रीलिंग हुई है। अब नेक्स्ट क्या है, स्पिनिंग भी होती है। The waste outer layers of damaged cocoons are separated and then filaments are spun. This spun uh, silk is called spun silk. अब क्या होता है, जो वेस्ट होता है, आउटर लेयर्स जो होती है कोकून्स के, वो वेस्ट होते हैं, उनका जो फाइबर होता है थोड़ा कठोर होगा या वेस्ट मटेरियल होता है, तो उनको क्या करते हैं, अलग कर देते हैं और उन सेपरेटेड जो लेयर्स है उनके फिलामेंट्स को स्पिनिंग करते हैं। इट मीन स्पिनिंग की भी एक स्पिनिंग व्हील आता है, मशीन से इनको स्पन करते हैं और स्पिनिंग करके इससे जो silk, इससे जो थ्रेड बनता है, इससे जो silk बनता है उसे क्या कहा जाता है, स्पन silk कहा जाता है। Okay, next is the raw silk is further boiled, stretched and purified by acid or by fermentation and then carefully washed over again and again to bring about the well known lustre on the thread. अब ये जो रॉ silk होगा उसको क्या करेंगे, बॉईल करेंगे, स्ट्रेच करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं उसको एसिड से, फर्मेंटेशन करते हैं, बार बार उसको अगेन एंड अगेन वॉश करते हैं, जिससे क्या होता है silk में लस्टर आती है, चमक आती है उस उन थ्रेड्स में। पहले तो वो गंदे होंगे ऑब्वियसली, उसको बार बार इतनी सारी प्रोसेसेस के बाद एक लस्ट्रस silk, लस्ट्रस फैब्रिक बना जाता है। किसका? Silk का बनता है। अब ये हो, यहाँ फिनिश होती है फ्रेंड्स हमारी पूरी प्रोसेस की किसके थ्रू कहाँ से स्टार्टिंग हुई थी और हमने silk फाइनली एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब एक शॉर्ट नोट है, अगर आपको पूछा जाता है कि व्हाट इज silk, silk क्या है, सो आप क्या बोलोगे? So silk is a pasty secretion of silkworm produced by the silk gland. हाँ, ये तो हमें पता है कि एक पेस्टी सिक्रीशन है silk worm का, जो silk ग्लैंड से जो एक सलाइवरी, मॉडिफाइड सलाइवरी ग्लैंड होती है, उनकी उनका प्रोडक्शन है एक पेस्टी सिक्रीशन जिसे हम silk कहते हैं। बट इस सिक्रीशन में होता क्या है? So it forms two coats of fibroin. Fibroin क्या है? प्रोटीन है। लाइक आपने जिलेटिन सुना होगा, वो भी एक तरह का प्रोटीन होता है। वैसे फाइब्रोइन क्या है? टू कोर्स फाइब्रोइन एक प्रोटीन है जिसमें दो चीजें होती है, एक तो टफ इलास्टिक इनसॉल्युबल प्रोटीन होता है consisting of 75% of the fibres weight. 75% जो है फाइबर का वेट वो कौन, आ, ये जो प्रोटीन है इनसॉल्युबल इलास्टिक प्रोटीन ही कंसिस्ट करता है, अटेन करता है and cemented together with sericin. Sericin भी एक प्रोटीन है और ये जो प्रोटीन होता है वो सीमेंटेड, इट मीन्स जुड़ा हुआ, कनेक्टेड रहता है किसी के साथ, सेरिसिन प्रोटीन के साथ, from the mid region of silk gland. ये silk ग्लैंड के अंदर ही प्रोडक्शन है प्रोटीन का। ओके, हम कंस्टिट्यूएंट्स पढ़ रहे हैं। The and a gelatinous protein which is easily soluble in warm water. एक तो इनसॉल्युबल प्रोटीन होता है और दूसरा एक सॉल्युबल प्रोटीन होता है जो वार्म वाटर में इजीली, जिलेटिनस प्रोटीन, वही एनिमल प्रोटीन ही तो होता है जिलेटिन जो मैंने कहा अभी, वार्म वाटर में इजीली सॉल्युबल होता है। Next is some quantity of wax and carotenoid pigments are also detected. अब कुछ क्वांटिटी में वैक्स और कैरोटिनॉइड्स पिगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, elasticity of silk is found to be 20% और इलास्टिसिटी जो होती है silk की वो 20% होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमने silk, उसका एक्सट्रैक्शन हमने बहुत अच्छे से पूरी तरह पढ़ लिया। अब एक लास्ट एक टॉपिक रह गया इससे रिलेटेड, वो क्या है, economic importance of silk. So the raw silk is used in the manufacture of woven materials and the knitted fabrics for the preparation of garments, parachutes, parachute cords, insulation coil for, uh, ये इंसुलेशन नहीं है, ओके, इंसुलेशन है, for the telephones and wireless receivers and tyres of racing car. So friends पता है silk का कहाँ इंपॉर्टेंस होती है इकोनॉमिकली। सो रॉ silk एक तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कपड़े हमारे गारमेंट्स बनाने में, अ, जो यूज़ होता है। देन पैराशूट्स में भी silk यूज़ होता है। पैराशूट कोड्स जो होती है वो भी silk की होती है, बांधने वाली जो रोप्स होती है कोड्स। इंसुलेशन कॉयल जो होती है टेलीफोन्स में वो भी, अ, silk की बनी होती है। वायरलेस रिसीवर्स, टायर्स जो होते हैं रेसिंग कार्स के, इन सब में silk यूज होता है। ओके फ्रेंड्स, सो यहाँ पर हमारा rearing of silkworm and economic importance of silk यहाँ फिनिश हुआ। अब फ्रेंड्स इस sericulture silk worm से रिलेटेड ओनली वन टॉपिक, अ, रह गया है केवल, और वो कौन सा है, diseases in silkworm. Silk worms में कैसे डिजीजेज होती हैं, अ, उससे कैसे उनके काउंटर मेजर्स क्या है, इट मीन्स उनसे हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, वो सब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Okay, so friends, if you find any doubt related to this topic, you can ask me in the comment box. Okay, and please friends do like, share, comment the video and subscribe the channel so that you will get notification whenever I upload new video. Thank you friends, bye.